और उस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, Narendra modi की पत्नी Jashodaben Gujarat की ऊंझा में vote डालने निकली। Jashodaben अपने घर से निकली, जिसकी तस्वीरें news एक्सप्रेस के पास हैं। Narendra modi की पत्नी Jashodaben vote डालने के लिए निकली हैं। Gujarat की ऊंझा में वो vote डालेंगी। अपने घर से वो सुबह निकल गई थी, मंदिर गई, लेकिन अभी तक उन्होंने vote नहीं डाला है। Jashodaben Narendra modi की पत्नी हैं, जिन्हें Narendra modi ने इस बार नामांकन के लिए दाखिल किए गए हलफनामे में अपनी पत्नी माना है। अपनी पत्नी के कॉलम में उन्होंने Jashodaben का नाम लिखा है और ये सबसे पहले जो तस्वीरें हैं news एक्सप्रेस आप तक पहुंचा रहा है। हालांकि जब Narendra modi ने नामांकन में Jashodaben को अपनी पत्नी माना था, उसके बाद आ, इस तरह की चर्चाएं थीं कि वो चारधाम यात्रा पर चली गई हैं, केदारनाथ चली गई हैं, काफ़ी कुछ बातें सामने आई थी, लेकिन फिलहाल आ, वो ऊंझा में हैं और ऊंझा में news express reporter BP Prajapati उनकी तस्वीरों को सबसे पहले सामने लेकर आए हैं। हालांकि ये सिर्फ एक झलक है, उस वक्त की झलक है जब सुबह के वक्त वो घर से निकली थी। सुबह करीब पौने सात बजे के आसपास की तस्वीरें आज सुबह की, जब Jashodaben अपने घर से निकली और वो मंदिर गई थी। मंदिर के बाद उन्हें vote डालने जाना था ऊंझा के पोलिंग बूथ पर, लेकिन अभी तक उन्होंने vote नहीं डाला है। और इस वक्त आप आ, तस्वीर देख रहे हैं, वो पोलिंग की जो तस्वीरें हैं उसमें जो पोलिंग स्लिप है उनकी, उसमें उनका नाम की जगह देखिए, modi Jashodaben उनका नाम लिखा हुआ, गुजराती में है ये आ, नाम, पिता का नाम है और बाकी जो तमाम जानकारियां हैं वो उनकी इस पोलिंग स्लिप पर दर्ज हैं, लेकिन नाम में, नाम के आगे modi Jashodaben लिखा है। अब ये तीन तस्वीरें देखिए, एक साथ तीन तस्वीरें। पहली तस्वीर जब वो घर से निकली, दूसरी तस्वीर गाड़ी में बैठी और गाड़ी में बहुत क्लियर उनका फेस नहीं था, एक झलक जरूर थी, लेकिन वो Jashodaben है जो कि गाड़ी के अंदर बैठी हुई हैं। और तीसरी तस्वीर वो अपने घर से निकल गई थी, मंदिर जाना था, मंदिर के बाद vote डालने उनको पहुंचना था, लेकिन अभी तक Jashodaben ने अपना vote नहीं डाला है। News express reporter BP Prajapati लगातार नजर बनाए हुए हैं, आ, उस पोलिंग बूथ पर वो मौजूद हैं जहां पर Jashodaben को vote डालना है। Jashodaben का इंतजार है कि वो कब ऊंझा में अपना vote डालती हैं। बीपी प्रजापति इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए, उनके पास चलेंगे। बीपी, कहां पर इस वक्त आप मौजूद हैं और अभी वहां क्या चल रहा है और Jashodaben अब तक आई कि नहीं आई?
देखिए, अभी मैं ऊंझा के कोटकुआ इलाके में हूं जहां Jashodaben vote करने वाली हैं, लेकिन अभी तक Jashodaben vote करने नहीं आई है। करीबन दो से तीन घंटे और पार्टी के कुछ कार्यकर्ताओं के द्वारा बताया जा रहा है कि दो से तीन घंटे और लग सकते हैं और कुछ कंफर्म नहीं कहा जा सकता कि कब Jashodaben आए।
क्योंकि जब से Narendra modi ने गांधीनगर में नामांकन में नाम भरा था तब से Jashodaben मीडिया से कुछ दूरी बनाए रखने के लिए कहीं कहीं हरिद्वार निकल गई थी, तो कभी ऊंझा तो कभी ब्राह्मणवाड़ा जो उनका पुश्तैनी घर माना जाता है, तो उसका कुछ फिक्स वो नहीं कह सकते कि Jashodaben को कहाँ रखा है कहाँ है। और अभी भी जब वोटिंग के दिन भी जब हम पहुंचे सुबह तो Jashodaben गाड़ी में बैठ के निकल गए थे और अब तक Jashodaben का कोई ऐसे बातचीत नहीं कि कहाँ कब तक आ सकती है वोटिंग करने के लिए।
हम्म, हम्म, हम्म। हाँ बिल्कुल, जब से नामांकन हुआ है Narendra modi का, जब से ये चीज़ क्लियर हुई है कि वो Narendra modi की पत्नी हैं, तब से आ, बहुत सी कंट्रोवर्सीज भी साथ ही साथ रही हैं। इस दौरान कुछ इस तरह की भी खबरें आई थी कि वो केदारनाथ चली गई हैं, चारधाम यात्रा पर चली गई हैं, इस बारे में कोई जानकारी है आपके पास?
उस समय संपर्क किया था तो उनके बड़े भाई जो अशोक भाई थे उन्होंने बताया था कि वो हरिद्वार गई हैं, लेकिन कब आएगी वो उन्होंने कुछ साफ खुलकर नहीं बता पाए रहे थे।
हम्म। ठीक है बीपी प्रजापति, आप नजर बनाए रखिएगा, जब Jashodaben आएंगी vote डालने के लिए तब हम आपके पास आएंगे, बातचीत तब हम आपसे करेंगे। हमारे साथ हमारे मेहमान जुड़े हुए हैं, विनोद अग्निहोत्री जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं, पंकज सिंह जी इस वक्त हमारे साथ नहीं हैं, राजेश रपाड़िया जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। राजेश जी, स्वागत है आपका इस चर्चा में। चलिए राजेश जी, मैं आप ही के पास आता हूं। Jashodaben को लेकर काफी कंट्रोवर्सी थी जब Narendra modi ने उनको माना था कि वो उनकी wife हैं, नामांकन के दौरान ये Narendra modi ने माना था और इसको जो विपक्षी पार्टियां हैं उन्होंने एक हथियार के तौर पर भी बड़ा इस्तेमाल किया था कि जो शख्स अपनी अपनी पत्नी को इस तरीके से छुपा के रख रहा है वो महिलाओं की क्या इज्जत करेगा। इस तरीके से भी इस मामले को बड़ा उछाला गया था उस वक्त।
देखिए, जहाँ तक ये प्रकरण और मसला है, नितांत व्यक्तिगत मसला है और यदि आप नैतिक रूप से देखें कि किसी पत्नी को ऐसे छोड़ देना जो भारत की इथोस हैं उसके खिलाफ है, लेकिन चूंकि व्यक्तिगत मसला है और आज तक Jashodaben ने कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया, कोई शिकायत नहीं की, तो ये मसला अपने आप ख़त्म हो जाता है।
हाँ, सबसे
लेकिन जहाँ तक सैद्धांतिक बात है, इसमें एक क्यों छोड़ा ये भी किसी को नहीं मालूम, किस वजह से वो चले गए, आदि आदि बातें। दूसरी सबसे बड़ी बात जो है कि ये बड़ा सवाल Narendra modi के लिए है, वो इसलिए है कि उनकी व्यक्तिगत ईमानदारी इस पे लगी हुई है। उन्होंने पहली बार ये डिक्लेयर किया नॉमिनेशन में, तमाम इलेक्शन वो लड़ चुके हैं। आरएसएस में प्रचारक बनने के लिए शर्त है आप शादी नहीं कर सकते।
उस समय जब ये प्रचारक बने हुए हैं तो उन्होंने क्या स्टेटमेंट दिया आरएसएस को?
हम्म।
जो ज्ञात तथ्य हैं उसमें ये है कि उन्होंने अपने को अविवाहित दिखाया। तो ये एक व्यक्तिगत ईमानदारी की जो बात है कि आपने आज तक
बिल्कुल, क्योंकि क्योंकि अगर उन्होंने अपनी पत्नी के कॉलम में अपना नाम लिखा है that means कि नॉट लीगली सेपरेटेड, ये चीज तो है क्लियर।
तो लेकिन आरएसएस से तो झूठ बोला।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल वही चीज मैं कह रहा हूं।
और जब ये भंडाफोड़ हुआ तभी आरएसएस ने उठा के ना bjp में भेज दिया।
हम्म हम्म
और इसके पहले जो चुनाव हुए उनमें भी नहीं लिखा इन्होंने।
हाँ हाँ बिल्कुल, इसी इसी चीज को तो मुद्दा बनाया गया था, बाकी जो कांग्रेस ने खास तौर पर इस चीज को मुद्दा बनाया था।
नहीं लिखा, किसी इलेक्शन में नहीं लिखा। आरएसएस में जब जब बात फूट गई, नहीं नहीं, उसमें अंदर बात यह है कि जब आरएसएस को पता चला कि ये विवाहित हैं तब उन्होंने इनको bjp में भेज दिया।
हम्म
आरएसएस में रह ही नहीं सकता प्रचारक शादीशुदा।
हम्म
ये है मसला पूरा।
अभी हाल ही में आरएसएस के वरिष्ठ प्रचारक का किस्सा हुआ है, पदाधिकारी हैं जो उनका किसी महिला से प्रेम हुआ और उन्होंने शादी कर ली, उनको उन्होंने आरएसएस छोड़ना पड़ा, उनको अपना पद छोड़ना पड़ा और प्रचारक पद से हटना पड़ा।
जी जी। हम्म
ऐसे तमाम प्रचारक हैं जिन्होंने बाद में शादी कर ली।
अभी बिल्कुल हाल का किस्सा है, दक्षिण भारत का किस्सा है, मैं नाम भूल रहा हूँ इस समय।
हम्म
नहीं नहीं, वैसे तमाम ऐसे प्रचारक हैं जिन्होंने लेट एज में जाके शादी करी, वो कोई नया नहीं है, लेकिन फिर वो वहाँ से हट गए।
हाँ,
हम्म
ये एक तथ्य को छिपा लेने के बाद भी प्रचारक बने रहे। ये modi के लिए तो बड़ा मसला है, लेकिन जहाँ तक Jashodaben का मसला है, उन्होंने आज तक कोई ऑब्जेक्शन नहीं किया है, उन्होंने कोई शिकायत नहीं की है।
हम्म हम्म
ये भारत की जो एक नारी की जो छवि है, जो पति वो उसका एग्जाम्पल है।
पतिपरायणा नारी जो है।
हम्म अच्छा विनोद जी, क्या क्या वाकई में ये एक मुद्दा है जिस तरीके से कांग्रेस इसको प्रोजेक्ट कर रही थी, एक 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 महिला की अस्मिता के साथ इसको जोड़कर कांग्रेस ने प्रेजेंट किया था, क्या है कोई मुद्दा?
देखिए, मैंने मैंने पहले भी कहा था, जैसे भी पहले भी कहा था और राजेश जी भी जो कह रहे हैं कि जब आप सार्वजनिक जीवन में होते हैं तो आप सार्वजनिक स्क्रूटनी में होते हैं और निजी ईमानदारी और निजी आपका जो नैतिकता है उसको भी परखा जाता है।
हम्म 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 हम्म
तो निश्चित रूप से जब ये बिल्कुल ठीक बात है कि Jashodaben को कोई आपत्ति नहीं है, वो अपने तरीके से रह रही है, अपना जीवन जो एक भारतीय नारियों का एक परंपरागत रहा है भारतीय समाज में, हालांकि उसको लेकर तमाम तरह की बहस है, कुछ लोग उसको उचित मानते हैं, कुछ लोग कहते हैं ये गलत है, ये एक सामंती समाज का सोच है कि पुरुष प्रधान समाज की प्रधानता है, इसलिए स्त्री अपने को चुपचाप सहती रहती है।
हम्म हम्म हम्म
वो गाने भी बने हैं धरती की तरह हर दुख सहले सूरज की तरह
हम्म
ये एक बात मैं इसमें जोड़ना चाहूँगा, यदि
तू ढलती जा, है।
हम्म
ये कहीं मसला इंग्लैंड में, अमेरिका में या यूरोपियन डेमोक्रेटिक कंट्रीज में होता तो modi जी जैसे शख्स वहाँ पे लापता हो गए होते, उन्हें इस्तीफा सार्वजनिक जीवन से, वहाँ पॉलिटिकल लाइफ से छोड़ इस्तीफा देना, निकलना पड़ता।
जी हाँ, हम्म
लेकिन हमारे यहाँ चूंकि अलग इथोस हैं, अलग प्रकार की परंपराएं हैं, तो इसमें ये मान्य हो जाता है।
हाँ, बिल क्लिंटन के साथ ऐसा ही हुआ था बिल्कुल। हम्म
लेकिन डेमोक्रेटिक जो कंट्रीज़ हैं, ख़ासतौर से यूरोप की, वहाँ ये मसला नहीं चल सकता था और उनको वनवास जाना पड़ता।
हम्म हम्म हम्म
नहीं, एक इसमें एक्चुअली एक बड़ा अंतर्विरोध है भारतीय समाज में और पश्चिमी समाज में।
जी। हम्म।
पश्चिमी समाज ज्यादा खुला है भारत की तुलना में स्त्री पुरुष संबंधों को लेकर के, लेकिन वहां नेता को जो लीडर है टॉप लेवल पे उसकी नैतिकता और शुचिता से कोई समझौता नहीं होता।
हम्म। हम्म।
भारत में उल्टा है, भारत में निजी सामाजिक जीवन में तो लोग बड़ी शुचिता और शुद्धता की अपेक्षा करते हैं, लेकिन जो बड़ा आदमी है, जो राजा है, तो समरथ का नहीं दोष गोसाई, अरे भाई बड़े आदमी है, वो सब चलता है, इसलिए ये मुद्दा नहीं बनता।
हम्म। हम्म।
तो वहां तो एक फोटोग्राफ जो है वो अमेरिकन प्रेसिडेंट Candidate थे, उनकी पूरी राजनीतिक जीवन खत्म कर देता है।
हम्म।
लेकिन भारत में ऐसे अनेक उदाहरण हैं जिनका मैं अभी जिक्र नहीं करना चाहूंगा कि इस तरह के कि वो लोग प्रधानमंत्री भी हो लिए, मुख्यमंत्री भी हो लिए, बड़े-बड़े पदों पर रह लिए और उनके निजी जीवन को लेकर कभी कोई मुद्दा नहीं बना।
जी। हम्म। हम्म, ठीक है, आप, आप दोनों मेरे साथ बने रहिएगा, मैं लौटता हूं आपके पास वापस। कुछ तस्वीरें हैं हमारे पास, वो तस्वीरें ज़रा हम आपको दिखाएंगे। अभी जो इस वक्त तस्वीरें देख रहे हैं ये Jashodaben की तस्वीरें, आज सुबह की तस्वीर है जब वो अपने घर से vote डालने के लिए निकली थी। और अब दो तस्वीरें हैं इस वक्त आपके सामने। पहली तस्वीर है Narendra modi की माताजी हीराबेन की, जो कि Gujarat के गांधीनगर में vote डालने के लिए पहुंची। गांधीनगर से लालकृष्ण आडवाणी चुनाव लड़ रहे हैं। और दूसरी तस्वीर है Narendra modi की पत्नी Jashodaben की, Gujarat के ऊंझा में वो भी vote डालने के लिए सुबह निकली थी, लेकिन अभी तक उन्होंने vote अपना डाला नहीं है। बताया जा रहा है कि शायद आ, कुछ वक्त लगेगा आ, और वो पहुंचेंगी अपना vote डालने के लिए। हालांकि वहां पर हमारे संवाददाता बीपी त्रिपाठी, बीपी प्रजापति मौजूद हैं और जब पहुंचेंगी अपना vote डालने के लिए Jashodaben तो उस वक्त की तस्वीरें भी हम आप तक पहुंचाएंगे। इस वक्त दो तस्वीरें देखिए आप, पहली तस्वीर Narendra modi की मां हीराबेन की और दूसरी उनकी पत्नी Jashodaben की। तो Narendra modi का परिवार है ये परिवार Narendra modi का, पहले मां जिन्होंने vote डाल दिया है और दूसरी Jashodaben जो कि अभी अब तक उन्होंने अपना vote नहीं डाला है।